हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक प्यारा सा half sweater के लिए ये वाला सुंदर सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ। ये बहुत आसान और बहुत सिंपल बुनाई है, लेकिन इसे बताने से पहले मेरे कई फ्रेंड्स पूछते हैं कि पहले आप हमें पूरा sweater का measurement बता दीजिए। कई फ्रेंड्स ने मुझसे पूछा है कि पूरा half sweater कैसे शुरू शुरू से एंड तक मैं उनका पूरा उसका measurement बताऊँ। उसके लिए ये पूरा half sweater आप देख सकते हैं, ये है, तो मैं इसका बता दे रही हूँ आपको। सबसे पहले हम बॉर्डर बनाते हैं। बॉर्डर के लिए हम यहाँ पर, ये आप देख सकते हैं, बॉर्डर के लिए हम यहाँ पर 110 फंदे डाल लेते हैं। एक नॉर्मल जो जेंट्स होते हैं वो 110 फंदे। 110 फंदे बनाने के बाद हम आप ये देखिए, हम एक उल्टा और एक सीधा करने के लिए ढाई इंच ढाई इंच का बॉर्डर बनाते हैं, जैसे मैंने इसमें बनाया है। ढाई इंच का बॉर्डर बनाने के बाद आपको जो भी बुनाई डालनी होती है वह बुनाई, जैसे मैं अभी आपको एक बुनाई बताऊंगी, तो वह बुनाई डालते हुए हम इसको पूरा नीचे से बॉर्डर से लेके और यहाँ तक 19 इंच, आप ये देख सकते हैं मेरा पूरा ये 19 इंच मुड्ढों तक हो गया है, यहाँ से और यहाँ तक। आप इसको 19 इंच का बना लीजिए। ये half sweater में एक ध्यान रखने वाली बात होती है कि इसमें मुड्ढे, ये कंधे और गला एक साथ बनाया जाता है। मतलब जब हम कंधे बनाते हैं 19 इंच का करने के बाद यहाँ पर हम चार, पहले चार फंदे, फिर तीन फंदे, फिर दो फंदे और फिर एक फंदा, चार तीन दो एक, इट मीन्स दस फंदे हम यहाँ पर घटा लेंगे, दस इधर और दस इधर। अच्छा, और यहाँ पर जो वी, बीच में वी गला ही नॉर्मली बनता है half sweaters में, ये जब हम यहाँ पर चार फंदे घटाएंगे तभी हम यहाँ पर भी एक फंदा, एक फंदे को हम पिन में रोक लेंगे, एक फंदा हम पिन में रोकेंगे और बाकी फंदों को हम एक एक करके हर तीसरी सिलाई में, जैसे हम यहाँ से आएंगे और इस इधर वाले पीस में तो हम उल्टी सिलाई में घटाएंगे, एक उल्टी सिलाई में मतलब हर तीसरी सिलाई में फंदा घटाएंगे, हमें हर सिलाई में फंदा नहीं घटाना है। और इधर हम सीधी सिलाई में घटाएंगे, इधर भी हम एक सीधी सिलाई में घटाएंगे और एक सीधी सिलाई छोड़ देंगे। उल्टी उल्टी सिलाई हमें प्लेन करनी है, मतलब हर तीसरी सिलाई में हम एक एक फंदा घटाते जाएंगे। और यहाँ पर कंधे पर दस फंदे हमारे इधर घटे, दस इधर। मैंने आपको एक चीज़ मैंने नहीं बताई है, जैसे हमने यहाँ बॉर्डर बना लिया है, बॉर्डर के बाद यहाँ 110 डाले थे, 110 में हमें एकदम 10 फंदे बढ़ाने हैं, एकदम हम यहाँ पर नीचे 10 फंदे बढ़ाएंगे। इसका मतलब हम यहाँ पर 120 फंदे कर लेंगे। ये बात मैं आपको बताना भूल गई थी। बॉर्डर बनाने के बाद हम यहाँ पर 10 फंदे बढ़ाएँगे और इनको 120 फंदे कर लेंगे, ठीक है। फिर हमारा ये, हमारे 120 फंदे थे, 120 में से 10 इधर घटे, 10 इधर, तो ये हमारे बीच में 100 फंदे रह जाते हैं। इट मीन्स 50 फंदे गले के इधर रहेंगे और 50 फंदे गले के इस साइड रहेंगे। 50 में से हम 50 में से हमें यहाँ पर केवल कंधे पर लास्ट में जब भी हमारे 25 फंदे रह जाएँगे, जब हमारे यहाँ चौबीस, चौबीस फंदे, चौबीस फंदे रह जाएँगे, 24 इधर और 24 इधर, तब हम यहाँ पर घटाना बंद कर देंगे और इसको प्लेन बुनना शुरू कर देंगे, ठीक है। ऐसे और फिर पीछे का पीस हम हमेशा प्लेन बनाते हैं। पीछे के पीस में भी नीचे 110 फंदे डालेंगे, फिर वही हम ढाई इंच का बॉर्डर बुनेंगे, फिर वही यहाँ पर 10 फंदे बढ़ाएँगे, फिर इसको बिल्कुल पूरा प्लेन बुनेंगे। और प्लेन बुनने के वही 19 आगे जितना करने के बाद फिर वही घटाएँगे 4 3 2 1, ठीक है। इस तरह हम घटा लेंगे। फिर हम उनके मुड्ढे जो कंधे जोड़ देंगे और फिर सिलाई से हम पिछहत्तर या अस्सी फंदे, वो आप अपनी ऊन के हिसाब से एक साइड में, यानी कि पिछहत्तर फंदे इधर और पिछहत्तर फंदे इधर। इट मीन्स एक कंधे में हमारे डेढ़ सौ फंदे उठते हैं नॉर्मली। डेढ़ सौ फंदे इस कंधे में होंगे, डेढ़ सौ इसमें। और इसमें हम नौ सिलाई करने के बाद, नौ या दस सिलाई करने के बाद उनको आराम से घटाएँगे, ना ज़्यादा ढीले घटाएँगे ना ज़्यादा टाइट घटाएँगे। अब हम गले पे आ जाते हैं। अब हम गले में, गले के लिए हम यहाँ पर, यहाँ से यहाँ तक हमने यहाँ पर पिछहत्तर फंदे उठाए हैं, तो यहाँ पर भी हम पिछहत्तर फंदे उठाएँगे। पिछहत्तर इधर उठाएँगे और पिछहत्तर इधर उठाएँगे। और पीछे, पीछे हम ये पैंतीस फंदे, अगर कम है तो हम एक दो बढ़ा भी सकते हैं, चार तीन चार फंदे हम बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर हम पैंतीस फंदे उठाएँगे और यहाँ पर हम तीन फंदों का हर बार एक बना के ये कली बनाते जाएँगे, ठीक है। अब मैं आपको एक half sweater की आसान सी ये बुनाई बता देना चाहती हूँ। ये बुनाई देखिए, ये आप half sweater में या जर या फुल sweater में किसी में भी बड़े आराम से डाल सकती हैं, बहुत आसान है। आपको ये लाइट कलर में आसानी से समझ आएगी, इसलिए मैंने लाइट कलर का यूज़ किया है और ये मैंने थोड़ा सा डार्क कलर का यूज़ किया है। आप दोनों में देख सकते हैं। अब मैं आपको ये बुनाई डालना बता देती हूँ, ठीक है। आप इसमें, मैं इसमें आपको इस वाले ऊन में मैं आपको बता दे रही हूँ, करूँ। हाँ तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको half sweater की ये वाली बुनाई बताने जा रही हूँ। ये बुनाई बहुत इजी है और केवल चार फंदों की और दो सिलाई की है। अब आप ध्यान दीजिए, इसमें हम पहला फंदा सीधा बुनेंगे। पहला फंदा हमने सीधा बुना, इसके बाद देखिए ये हमने सिलाई डाली और इसमें हमने इसमें हमने एक की बजाय दो बार फंदे धागा चढ़ाया इसके ऊपर। फिर से हमने दोबारा यही किया, ये ये हमने सिलाई डाली और इस पर एक दो बार बुना, फिर से वही एक और एक दो बार। इस तरह आप देख सकते हैं कि फंदे दो दो बार दो बार धागा चढ़ाया है। तीन के बाद एक सिंपल फंदा बुनेंगे, फिर चौथे फंदे को फिर उसी तरह एक दो, फिर से एक दो, फिर से तीन, मतलब तीन फंदे हमें दो बार धागा चढ़ाकर बढ़ बुनने हैं और एक फंदा सिंपल बुनना है। फिर से एक दो, एक दो और एक दो, ये हो गया। और फिर एक फंदा सिंपल बुनना है। ये बुनाई हमारी उल्टी सिलाई में भी चलती है, आप देखिए। अब हमने जो उल्टा फंदा, सीधा फंदा प्लेन बुना था उसको हम एज इट सिंपल बुन लेंगे। इसके बाद जो हमने फंदे दो बार धागा चढ़ाया था उनको उतार लेंगे। ये देखिए मैं उतार रही हूँ, एक दो और तीन। मैंने इन तीनों को खोल लिया है। खोलने के बाद यहाँ थोड़ा सा ध्यान देने की बात है कि हम ये जो पीछे का फंदा है, सबसे लास्ट का फंदा, पहले हम इसको लेंगे, इसको हम उधर की साइड से ऐसे ले लेंगे और बा, फिर बाद में इन दोनों फंदों को डालेंगे। अब हम इन तीनों फंदों को नॉर्मल बुन लेंगे, एक दो तीन, ठीक है। फिर हमने जो सिंपल फंदा था फिर उसको हमने सादा बुना, फिर वही इन तीनों को उतार लिया, एक दो तीन, ये तीनों आप देख सकते हैं मैंने उतार लिए हैं। फिर इसमें हमने जो लास्ट का फंदा था, लास्ट के फंदे को हमने इस सिलाई में लिया और उसको आगे रहने दिया और अपने फंदे अपनी साइड रखे। और अब मैंने ये इसी सिलाई में ये देखिए एक दो तीन डाल दिए। अब फिर इनको सिंपल बुन लिया, एक दो तीन। ये बुनाई इतनी इजी है, ये फिर हमने नॉर्मल बुना कि बिगिनर्स भी इसको आराम से डाल सकते हैं। एक दो और ये तीन, मैंने तीनों फंदे खोल लिए हैं। अब फिर से देखिए आप एक बार फिर से ये लास्ट फंदा वाला मैंने पीछे रखा और ये दोनों अपनी साइड अलग-अलग किए और अब मैंने इसको इसी में डाल दिया। अब हम इनको नॉर्मल बुन लेते हैं, एक दो तीन और ये फंदा नॉर्मल। अब आप ये देखिए ये बुनाई कितनी प्यारी लगती है और बहुत ज़्यादा आसान है। अगर आपको समझ नहीं आई है तो मैं एक बार और बता दे रही हूँ, आप ध्यान दीजिए। एक फंदा सिंपल बुनेंगे, उसके बाद एक दो, दो बार धागा चढ़ाकर तीन फंदे बुनेंगे, दो और एक तीन फंदे, ये हमने दो दो बार धागा चढ़ाकर बुने हैं। फिर एक फंदा नॉर्मल, फिर एक दो, एक, दो और एक, दो बार धागा चढ़ाकर फिर एक फंदा नॉर्मल, फिर तीन फंदे इसी तरह, एक, दो, तीन और फिर एक फंदा नॉर्मल। अब हम उल्टी सिलाई देखते हैं। थोड़ा सा बस उल्टी सिलाई में ध्यान देने की बात है। एक फंदा जो था वो उसे सिंपल लिया, इन तीनों फंदों को हमने खोल लिया। खोलने के बाद ध्यान दीजिए, इस सिलाई में हमने पहले पीछे का फंदा लिया, उसको पीछे रहने दिया और दो फंदे अपनी साइड रखे। अब इनको ऐसे करके इस सिलाई में डाला और अब इसको नॉर्मल बुन लिया। एक, दो, तीन। ये इसी तरह होता जाएगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसको लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें। थैंक्स।